नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं Jio, Airtel, BSNL और vodafone idea ये चारों कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि फरवरी 2023 के लिए जो रिपोर्ट है वो telecom regulatory authority of India की तरफ से पब्लिश किया गया है और हर महीने TRAI की तरफ से इस रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है, जहां पर भारत के अंदर जो भी टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर ऑपरेट करते हैं वो कितना Subscribers अपने से जुड़े हैं, कितना सब्सक्राइबर खोए हैं, इसका पूरा डिटेल्स इस पर्टिकुलर रिपोर्ट पर रहते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा कौन सा कंपनी कितने Subscribers अपने से जुड़ा है, कौन सा कंपनी कितने एक्टिव सब्सक्राइबर अपने से जुड़ा है, उसी के साथ साथ बाकी जो भी डिटेल्स है इस वीडियो के अंदर मैं कवर करने वाला हूं। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर मैं सब्सक्राइबर अमाउंट की बात करता हूं तो यहाँ पर दो कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइबर ऐड होते हैं। Number one, total wireless subscribers, मतलब एक पर्टिकुलर कंपनी का जो सिम कार्ड है वो सिम कार्ड कितना यहाँ पर बिका है। और सेकंड जो है वो है एक्टिव सब्सक्राइबर, मतलब कितने ग्राहक वो पर्टिकुलर टेलीकॉम कंपनी के ऊपर रिचार्ज किया है। फॉर एग्जांपल आप अगर आप एक Airtel के ग्राहक है तो Airtel के अंदर आप कितने यहाँ पर रिचार्ज किए। तो सबसे पहले टोटल सब्सक्राइबर एडिशन या रिडक्शन की बात कर लेते हैं कि कौन सा कंपनी कितने Subscribers अपने से ऐड किया है। सबसे पहले अगर मैं रिलायंस जियो कंपनी की बात करता हूं तो जियो कंपनी फरवरी 2023 के अंदर 1 मिलियन यानी 10 लाख Subscribers अपने से ऐड किया है। Airtel कंपनी की अगर मैं बात करता हूं तो Airtel कंपनी अपने से 9,80,000 टोटल wireless Subscribers अपने से ऐड किया है। तो यहाँ पर Airtel और रिलायंस जियो ये जो दो कंपनी है, ये दो कंपनी मेनली अपने से सब्सक्राइबर ऐड किया है। vodafone Idea और BSNL एज यूजुअल अपने से मिलियंस और मिलियन सब्सक्राइबर खोया है फरवरी महीने के अंदर भी। BSNL कंपनी के बारे में बात करता हूं तो BSNL कंपनी 1 मिलियन यानी 10 लाख Subscribers अपने से लॉस किया है टोटल सब्सक्राइबर, और Vodafone Idea company 20 lakh total wireless subscriber अपने से लॉस किया है सिर्फ फरवरी महीने के अंदर। तो Vodafone Idea और BSNL का कंडीशन काफ़ी खराब है, जहां पर Jio और Airtel काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहां पर कर रहे हैं। एक्सपर्ट का ये मानना है कि Jio और Airtel ऑलरेडी अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया है, जहां पर BSNL अभी तक अपने 4G सर्विस को यहाँ पर लॉन्च नहीं कर पाया और Vodafone Idea के अंदर लैक ऑफ 5G और अपने 4G के ऊपर अच्छा स्पीड ना देने के कारण से ऐसा हाल आज के डेट के अंदर हो चुका है। तो क्लियरली अगर मैं बात करता हूँ, रिलायंस जियो 1 million, Airtel 0.98 million subscriber अपने से ऐड किया है, Vodafone Idea 2 million सब्सक्राइबर अपने से खोया है और BSNL 1 million सब्सक्राइबर अपने से खोया है। यहाँ पर टोटल wireless सब्सक्राइबर की मैं बात कर रहा हूँ। इसके बाद एक्टिव सब्सक्राइबर की बात कर लेते हैं। दोस्तों एक्टिव सब्सक्राइबर के मामले में आंकड़ा थोड़ा यहाँ पर उल्टा सीधा हो जाते हैं, जहां पर रिलायंस जियो कंपनी सबसे ज्यादा एक्टिव सब्सक्राइबर अपने से ऐड किया है जो है 3.16 मिलियन, मतलब 31,60,000 एक्टिव सब्सक्राइबर रिलायंस जियो कंपनी अपने से जुड़ा है।
उसके बाद अगर मैं Airtel कंपनी की बात करता हूं तो 0.79 मिलियन यानी सात लाख नब्बे हज़ार एक्टिव Subscribers अपने से जोड़ा है। अगर मैं Vodafone Idea कंपनी की बात करता हूं तो Vi कंपनी अपने से सात लाख नब्बे हज़ार एक्टिव सब्सक्राइबर खोया है और BSNL अपने से चार लाख एक्टिव सब्सक्राइबर खोया है। तो ये था टोटल एक्टिव सब्सक्राइबर का आंकड़ा फरवरी 2023 के अंदर जो TRAI की तरफ से पब्लिश किया गया है। दोस्तों यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि Vodafone Idea कंपनी का जो फाइनेंशियल क्राइसिस है वो खत्म होने के नाम भी यहाँ पर नहीं ले रहा है। Vodafone Idea कंपनी को इमीडिएट बेसिस पर कुछ ना कुछ करना होगा, क्योंकि पिछले दो साल से हर क्वार्टर के अंदर Vodafone Idea कंपनी अपने से मिलियंस और मिलियन सब्सक्राइबर लॉस किया है। दोस्तों फरवरी 2023 के लिए इस डेटा को पब्लिश किया गया TRAI की तरफ से, जो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। अगर आपको वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लाइक उनको दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।